नमस्का दोस्तों स्वागते आप सभी का आपके अपने चैनल दो रीटेल इन्वेस्टर में गाइस आज जिस टॉक की मैं बात करने वाला हूँ उस टॉक ने इतने जबर्दस रिटन दिये हैं जिसकी कलपना नहीं की जा सकती अपने शेत्र का आप कह सकते हैं शांदार लीडर है पिछले एक साल के अंदर 136% से भी जादा का आप कह सकते हैं इसने रटन दिया हुआ है यह स्टॉक आप कह सकते हैं न्यू एज चेकनोलजीस का स्टॉक है और प्रेस्टीज टाटा ग्रुप का स्टॉक होता है और अब इ ऐसा क्या है कि इस स्टॉक में इतनी ज्यादा तेजी आ रही है एनलिस का क्या कहना है टेकनिकल एनलिसस में भी अगर हम बात करें तो क्या बाते होंगी इन तमाम चीजों में चड़ जाओ कि दोस्तों वीडियो को अंति तक देखिएगा बहुत इंफरमेटिव बहुत एज लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पहली बार आएं प्लीज सब्सक्राइब का बटन दबा देए वीडियो अच्छे लगती हो लाइक जरूर कीजिएगा तो अब विदाट वेस्टेम सीथा लेके चलता हूँ शेयर प्राइस की तरफ देखिए ये टाटा साल का चार्ट दिखाता हूँ पिछले एक साल में आप देखे इसने more than 133% की तीज़ी दिखाई है और मतलब आप देखे क्या शान्दा ये ये हुआ ये देखिए ये ये सीधा ये ट्रेजेक्टरी शुरू ठीक है और ये ट्रेजेक्टरी जो आप देख रहे हैं न दोस्त का क्या है क्या जो भी इसमें तमाम जो तेजी होनी थे हो चुकी क्या आप स्टॉक से चुप चुप से निकल जाना चाहिए तो देखे इसके लिए बहुत अच्छा आटिकल है यहां मैं शुरू करूँगा आप देखे इस टाटा ग्रूप स्टॉक है फ्रेश ओल टाइम हा इंडियन एक्विटी बैंचमार्क से स्टेट गुड एन एक्सपर्ट ओपन आप समझे इतनी जाधा तीजी के बावजूद भी अभी भी कहा जा रहा है कि मोर दैन 15-20 परसेंट की स्टॉक में अभी भी रैली हो सकती है हां लेकिन उसके लिए जो एक्विटी मार्केट भा का वो थोड़ा स्टेबल होना चाहिए दोस्तों ठीक है अब चलते हैं भाई चीजों पर तरफ देखिए शेर ऑफ टाटा इलेक से हट सफ्रेश और टाइम हाई इंडरादे हाई अफ रूपीज 10,398 इं फ्राइडे सर्जिंग एस माच इस 9.5 परसेंट वर इस प्रिविए के नंबर अच्छे आये ही दोस्तों प्लस जो ग्रोथ का आउटलुक है वो बहुत जबरदस्त है और यही रीजन है कि स्टॉक इतनी जादा तेजी दिखा रहा था ठीक है आगे देखिए अने वाले आट से दस महीनों में ये स्टॉक आपको पंदरा से बीस परसेंट अच कि देखिए इस कंपेनी के जो ब्रसेंस मोडल है यह अपने प्रतिदंद्वियां से काफी हद तक अलग है बात करें वैल्यवेशन वाइस तो टाटे लेक्षी विडवी एक्सपेंसिव बट इट हाडली स्वाइनी करेक्शन गीवन दे ग्लोबल रसेशन फियर यह क्या कहन है आइड़ी वेए केपिटल के हैड़ अफ केपिटल एक के प्रभा करका इनका मानना है टाटा इलेक्षी के अगर वैल्यवेशन में आप जाएंगे तो वाकई में यह एक बहुत साधा एक्सपेंसिव स्टॉक है लेकिन कोई भी फियर ओफ रसेशन आपको या गिरावट इसमें ग्लोबल रिसेशन का बिलकुल नहीं दिखेंगा ठीक है देखें टेकिए टेकिंग क्लोस वैल्यूस इंटो कंसरेशन देस्टॉक इस्टॉक इस्टॉक अगे है टाटा इलेक्षी चीफ मार्केटिंग ऑफिसर नितिन पाई सैथ दे कंपनी विंग्स न्यू जो आप कह सकते हैं नहीं है इस टेक्नोलजी इस ला रही है ड्राइवर लेस्स टार्स के लिए वेहिकल कनेक्टिवीटी के लिए और इन तमाम नहीं प्रकार के डिजाइन के लिए और इसलिए इसको एक प्रीमिम वेलिशन दी जा रही है दोस्तॉँ ठीक है आगे पाय कहत और हम काफी हद तक फोकस दोस्तों अपने कस्टमर के साथ उनके application एरिया में कि हमकी problem क्या हैं कि solutions क्या है और expected to experience sustained growth और हम आने वाले समय में sustained growth expect कर रहे हैं broad and long term digital technology जिस तरह यह digital technology में नहीं चीज़ें हो रही है टाटा इलक्सी की जो आने वाले समय में आपके सब्सक्राइब ग्रोथ है वो बहुत शांदार है यह पाईस आपका कहना अब देखिए भी यही कह रहे है कि भाई हमें आज के समय के आज यह securely connected machine चीए एसी machine जो आफस में बहुत ही securely connected हो नए ने robotic system आए और नॉमल सिस्टम हो जाए digitalization हो electrification of automobiles हो तो इतना साथा हवी काम है और ऐसी में एक ऐसी company जो इस चीज को करने में महारत हासिल रखती है जिस चीज को करने में जो बहुत हद तक बहुत शांदार तक सक्षम है तो इसलिए growth prospectus देखिए मैं हमीशा कहता हूँ जब result अच्छे आए बुरे आए श्टॉ उससे जदा reaction उसके कह सकते हैं आप इस चीज के उपर देता है कि company guidance क्या दे रही है और ऐसे में company guidance क्या दे रही थी दोस्तों या दे रही है company का मानना यह है कि भाई साब जो नई automation चल रही है driverless car की बाते चल रही है रोबोटक्स के बाते चल रही है इसको लेकर कि growth बहुत शांदार है और हम इस growth पे भागिदारी होंगे इसी लिए जो growth outlook है वो काफी हद तक शांदार है टीक है बात करें कि भी technically अभी stock में क्या करना है तो देखे technical की अगर मैं बात करूं तो आपको यहाँ लेके चलता हूं देखें सबसे पहले जो strong numbers according to one q1 में जो strong numbers है दोस्तों the company's net profit jump by 62% to 184.72 crore in June quarter of the current fiscal year. Last year Tata Alexis profit was 113 crore 62% का jump year on year दोस्तों इनके profit में 184 crore जो एक साल पहले समय 113 crore था revenue from operation में 30% की वृद्धी 725 crore का quarter one में EPS भी बढ़ा है दोस्तों उन्टी सुपते है 660 पैसा हो गया है quarter one financial 23 जो पहले केवल एठा रोप एक किस पैसे था ठीक है बात कुना हम अगर मैं technical views की तो आप सम्झे है the target price applied to the breakout price point comes around 11,500 followed by 11,750 ठीक है however due to overbought nature of the stock risk revotation seems unfurable and accumulation at lower level 9,500 देखे बात यही कही जा रही है कि हाँ जो एक new horizon है 11,500, 11,750 में लेकिन अब stock overbought zone में आ चुका है दोस्तों तो जब तक साड़े नौ 9,000 क्यास पसना है तब तक कोई बड़ा accumulation से बचे अभी ठीक है तो यह टाटाई रेक्षी में पूरा view था एक euphoria बन जाता है stock में तब प्लीज खरीदने stock को बचे लेकिन हां long term में यह stock एक बहुत बहुत शांदार stock हो दोस्तों तो यदि आपको मेरी analysis पसंद आई हो प्लीज वीडियो को like कीजे चैनल पहली बार आ है subscribe जरू कीजेगा यहां तक जूरे इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद यह इस वीडियो कानता है चैनल दोस्तों